नमस्कार दोस्तों, ये है Yamaha की M T one five B S six. इसमें तीन वेरिएंट मिलते हैं और तीन कलर का ऑप्शन मिलता है। और ये है एम टी वन फाइव का Ice Fluo Vermillion कलर, जो कि एक इंटरनेशनल कलर है। तो आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि इसमें आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, माइलेज क्या है और इसकी ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो इसके फ्रंट की जो हेडलाइट की जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और इसकी नीचे की साइड में आपको जो है एलईडी लाइट मिल जाती है जो कि आई शेप में दी गई हैं। और यहाँ पर आपको प्रोजेक्टर लाइट भी मिल जाती है एलईडी के रूप में, जो कि नाइट के लिए काफ़ी अच्छी रोशनी देने वाली है यहाँ पर। और यहाँ पर आपको नंबर प्लेट का ऑप्शन मिल जाता है और इसमें आपको नॉन फ्लेक्सिबल टाइप के इंडिकेटर मिल जाते हैं नॉर्मल बल्ब के साथ, जो आपको Yamaha आर वन फाइव में मिलते हैं। और यहाँ पर आपको जो है टायर की डिज़ाइन को देख सकते हो। और यहाँ पर आप जो है इसके मडगार्ड की जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक दी गई है। और इसके फ्रंट में आपको सिंगल चैनल एबीएस मिल जाता है दो सौ बयासी एम एम के साथ। और जैसा कि यहाँ से आप इसकी एबीएस की प्लेट को देख सकते हो। और इसमें आपको जो है एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं जो कि ऑरेंज कलर के दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको जो है सौ अस्सी सत्रह का टायर साइज मिल जाता है। इसमें आपको एम आर एफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको Yamaha की बैचिंग देखने को मिल जाती है। और इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फॉर्क टाइप के सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। अब इसके रियर के टायर के साइज की बात करें तो एक सौ चालीस बटा सत्तर और सेवनटीन इंचेस का टायर साइज मिल जाता है। यहाँ भी आपको 17 इंचेस के ऑरेंज कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और 220 mm की डिस्क ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो दोस्तों। और यहाँ भी आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और इसका जो पीछे वाला टायर है वो काफ़ी चौड़ा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि एक रेडियल टायर यहाँ पर आपको मिल जाता है। और इसके रियर के सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पर आपको लिंक टाइप मोनोक्रॉस टाइप का सस्पेंशन मिल जाता है, जो कि आपको स्पोर्ट्स बाइक में देखने को मिलता है। और यहाँ पर आपको मडगार्ड दिया है और यहाँ पर आपको जो है एक टायर हगर देखने को मिल जाता है, जो आपको Yamaha आर वन फाइव में मिलता है। अब चलते हैं इसके आगे की साइड में, तो यहाँ से आप इसके फ्यूल टैंक की डिज़ाइन को देख सकते हो, काफ़ी यूनिक डिज़ाइन दी गई है। और यहाँ पर आपको Yamaha का लोगो दिया है और यहाँ पर एम टी वन फाइव का स्टिकर देखने को मिल जाता है डुअल कलर के साथ। और इसके फ्यूल टैंक का जो काउल है उसकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक रखी गई है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो। और काफ़ी अट्रैक्टिव लुक आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। और इसके नीचे की साइड भी आपको जो है एम टी वन फाइव की ब्रांडिंग मिल जाती है मेटल की प्लेट के ऊपर। और यहाँ पर आपको ए बी एस का लोगो मिल जाता है, जैसा कि इस बाइक में सिंगल चैनल एबीएस दिया गया है। और यहाँ पर आप भी आपको जो है डिज़ाइन देखने को मिल जाती है। और इसका जो फ्यूल टैंक है वो डुअल कलर में दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो। और इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 10 लीटर की दी गई है। और इसका जो फ्यूल टैंक है वो काफ़ी चौड़ा आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। और बात करते हैं दोस्तों इसकी सीट की क्वालिटी की, तो इसकी जो सीट की जो क्वालिटी है वो अच्छी है, लेकिन इसकी जो सीट की जो मोटाई है जो थिकनेस है वो काफ़ी कम रखी गई है, जो कि मुझे थोड़ी सी अनकंफर्टेबल लगती है पिलियन और राइडर के लिए, जैसा कि दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हो। और इसके पीछे की साइड भी Yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पर आपको जो है ग्रैब हैंडल दिए गए हैं जो कि रॉड के टाइप में दिए गए हैं, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो काफ़ी यूनिक दिए गए हैं। और इसके पीछे की साइड में चलें तो यहाँ से आप इसके पीछे वाले लुक को देख सकते हो और इसकी जो पीछे वाली टेल लैम्प है वो एलईडी की दी गई है। और इसके नीचे की साइड में आप देखोगे तो यहाँ पर आपको जो है इंडिकेटर वाले बल्ब देखने को मिल जाते हैं जो आपको Yamaha R15 में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है और इसके दोनों साइड भी रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। अब इसके पीछे दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है एक ब्लैक कलर का साइड गार्ड देखने को मिल जाता है और यहाँ पर एक टायर हगर दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो। और यहाँ से आप इसके जो है पीछे वाले मडगार्ड की डिज़ाइन को देख सकते हो और जैसा कि यहाँ पर दिया गया है। और यहाँ पर आपको जो है एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है प्लियन के लिए। और यहाँ पर आप देखोगे तो इसका जो चैन सेट कवर है वो ओपन चैन सेट कवर दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो। और यहाँ भी आपको जो है डिज़ाइन देखने को मिल जाती है इसकी सीट की नीचे की साइड में। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको जो है ऑरेंज कलर का ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी यूनिक दिया गया है। यहाँ भी आपको Yamaha का लोगो मिल जाता है और नीचे की साइड में MT-15 की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है दोस्तों। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें आपको 155 सीसी का liquid cooled four stroke S O S C four valve BS6 FI का इंजन मिल जाता है, जो आपको मैक्सिमम पावर देता है 18.5 PS की 10,000 RPM पर और आपको मैक्सिमम टॉर्क देता है 13.9 Nm का 8500 RPM पर। और यहाँ पर आपको जो है सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स मिल जाता है और इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 10 लीटर की है और 170 mm ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। इसका कर्व वेट 138 kg है और यहाँ पर आपको लिक्विड कूल्ड इंजन मिल जाता है। अगर आप इस बाइक को लॉन्ग राइड के लिए चलाते हो तो इसका जो इंजन है वो हीट नहीं होता। यहाँ पर आपको साइड स्टैंड मिलता है, इसमें आपको मेन स्टैंड नहीं मिलता है और इसकी साइड स्टैंड में आपको जो है इंजन कट ऑफ का सेंसर देखने को मिल जाता है दोस्तों। और यहाँ पर आप इसके जो है इंजन के साइड में देखोगे तो यहाँ की जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक दी गई है। और इसके इंजन के ऊपर आपको जो है एक इंजन की प्लेट दी गई है जो कि इसके इंजन को प्रोटेक्ट करती है। और यहाँ पर आपको रेडिएटर और कूलेंट का इस बाइक में ऑप्शन मिल जाता है जो इस बाइक के इंजन को प्रोटेक्ट करता है हीटिंग से बचाने के लिए। और इसके इंजन के साइड में Yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है। यहाँ पर आपको इंजन ऑयल फिल्टर और इंजन ऑयल कैप का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके इंजन के जो ऊपर जो प्लेट लगाई है प्रोटेक्ट करने के लिए उसकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक दी गई है। और यहाँ पर आपको जो है एफआई का सिस्टम मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको जो है एग्जॉस्ट मिल जाता है जिसके ऊपर एक कैटेलिटिक कन्वर्टर दिया गया है। इसके एग्जॉस्ट की जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक दी गई है और यहाँ पर आपको कार्बन फिनिश मिल जाती है इसके एग्जॉस्ट के ऊपर। और इसके ऊपर एक ब्लैक मैट फिनिश में एक लोहे की प्लेट मिल जाती है और इसके पीछे की जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक दी गई है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो दोस्तों। अब इसके आगे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है राइडर के लिए और यहाँ पर आपको एक ब्रेक पैड भी मिल जाता है। अब इसके मीटर कंसोल की बात करें तो इसमें आपको Yamaha आर वन फाइव वाला मीटर कंसोल मिल जाता है जो कि फुली डिजिटल दिया गया है। यहाँ पर आपको Yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है और इसमें आपको engine malfunction light, side stand indication light, ABS light, main head light indication light, gear neutral light और इसमें आपको ओवरऑल जितनी भी इंडिकेशन लाइट होती हैं वो सारी इस बाइक के मीटर कंसोल में मिल जाती हैं, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको सिक्स स्पीड की गियर बॉक्स इंडिकेशन की रीडिंग मिल जाती है। यहाँ पर आपको आरपीएम इंडिकेशन की रीडिंग मिल जाती है और यहाँ पर आपको किलोमीटर पर आवर की रीडिंग और यहाँ पर आपको फ्यूल रीडिंग और यहाँ पर आपको जो है बटन मिल जाती हैं इस मीटर कंसोल को एडजस्ट करने के लिए। और यहाँ पर आपको की पॉइंट मिल जाता है इसके फ्यूल टैंक के आगे की साइड में। और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर का हैंडल बार रॉड दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप इसकी डिज़ाइन को देख सकते हो। इसके जो है साइड मिरर की बात करें तो एक स्पोर्टी लुक इसके साइड मिरर में आपको देखने को मिल जाता है। अब इसके स्विचेस की बात करें तो यहाँ पर आपको low beam, high beam switch और इसी के नीचे आपको जो है पासिंग का स्विच मिल जाता है इसी स्विचेस के अंदर। और यहाँ पर आपको इंडिकेटर स्विच और हॉर्न का स्विच देखने को मिल जाता है दोस्तों, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो। अब इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको इंजन किल स्विच मिल जाता है और यहाँ पर आपको सेल्फ का स्विच भी मिल जाता है। अब दोस्तों मैं इस बाइक को स्टार्ट करके आपको इसका इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड सुना देता हूँ। तो यहाँ से आप दोस्तों आप इसके इंजन का साउंड सुन सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड भी सुना देता हूं, तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट का साउंड भी सुन सकते हो। दोस्तों आपको कैसा लगा इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके माइलेज की बात करें तो इस बाइक में आपको 45 से 50 का आसानी से माइलेज मिल जाएगा दोस्तों। अब मैं बात करूँ इसके ऑन रोड प्राइस की तो एम टी वन फाइव का ऑन रोड प्राइस है एक लाख सत्तर हज़ार रुपये। ये ऑन रोड प्राइस मैंने आपको बताया है TANUSHKA AUTO YAMAHA मध्यम ग्राम कोलकाता शोरूम का। शोरूम की सारी डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।